Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन का जो नवीनतम पाठ्यक्रम आया है, उस पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार मॉडल पेपर लेकर आया हूं। हूबहू आपको ऐसे ही प्रश्न है वो देखने को मिलेंगे। इसलिए दोस्तों सामाजिक अध्ययन वाले हैं यानी कि एसएसटी वाले हैं वो इस मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य दें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए आज के मॉडल पेपर में अपन हैं वो सबसे पहले सामाजिक अध्ययन के जो 60 प्रश्न पूछे जाएंगे परीक्षा में वो करेंगे। उसके बाद में अपन है वो 30 प्रश्न बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के, फिर 30 प्रश्न हिंदी के, फिर 30 प्रश्न है वो अपन संस्कृत भाषा के करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों सामाजिक अध्ययन के जो तैयारी कर रहे हैं वो ध्यान से देखिए इस मॉडल पेपर को। देखिए इक्यानवे नंबर का प्रश्न अपन यहाँ पे पढ़ रहे हैं, इक्यानवे से 150 प्रश्न तक सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन हैं। देखिए तो दोस्तों देखिए आलार कालाम है ये सांख्य दर्शन के आचार्य एवं प्रसिद्ध साधक थे। दोस्तों जब महात्मा बुद्ध ने दोस्तों गृह त्याग किया था यानी कि महाभिनिष्क्रमण किया था, उसके बाद में दोस्तों आलार कालाम से दीक्षा ली थी यानी कि शून्यवाद का ज्ञान लिया था। किससे? बुद्ध ने आलार कालाम से लिया था। तो आलार कालाम कौन हो गए? तो बुद्ध के गुरु हो गए। तो अपना चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों किस महाद्वीप से होकर गुजरती है बताइए। तो दोस्तों देखिए मन में उत्तर सोच लिया करो क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर। ठीक है, तो भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा ये तीनों है, ये तीनों दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप से होकर गुजरती है। ठीक है, तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दक्षिणी अमेरिका, जो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है इसमें दोस्तों भूमध्य रेखा और मकर रेखा गुजरती है, कर्क रेखा नहीं गुजरती है यहां से। ठीक है, और यूरोप महाद्वीप में सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल कर्क रेखा गुजरती है और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से केवल मकर रेखा गुजरती है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 93 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए यूरो नॉर्म्स स्वचालित वाहनों में एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा निश्चित करते हैं, यह गैस कौन सी है? यूरो नॉर्म्स स्वचालित वाहनों में एक गैस उत्सर्जन की मात्रा की सीमा निश्चित करते हैं, यह गैस कौन सी है? तो वो है दोस्तों सीओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें चक्रवातों में हवाओं की दिशा उत्तरी।
गोलार्ध में बताइए। तो दोस्तों ये घड़ी की सुई के विपरीत होती है, घड़ी के सुई के विपरीत होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये आपको इसमें याद रखना है, ये केरल का नियम है तो आप पढ़ना जरूर। आगे देखिए 95 नंबर प्रश्न है, लोकतंत्र का अर्थ है। लोकतंत्र का अर्थ मतलब क्या हो जाएगा? तो दोस्तों वो है लोकतंत्र का अगर मैं शाब्दिक अर्थ बताऊं यहाँ पर तो दोस्तों लोकतंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसके अंतर्गत जनता अपनी स्वेच्छा से चुनाव में आए हुए किसी भी दल को मत देकर अपना प्रतिनिधित्व चुनती है और उसकी सत्ता बनाती है। लोकतंत्र दोस्तों के बारे में अब्राहम लिंकन ने कहा है कि जनता का जनता द्वारा जनता पर शासन ही लोकतंत्र कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जनता का शासन, जनता के लिए शासन और जनता के द्वारा शासन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अगला प्रश्न बहुत ही शानदार लेवल का प्रश्न है। देखिए निम्न को सुमेलित करो। निम्न को दोस्तों क्या करना है? सुमेलित करना है। अपने को बताना है कि दोस्तों कौन सा अधिकार है वो किससे संबंधित है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए बच्चों को सबसे पहले सुरक्षा प्राप्ति, बच्चों को सबसे पहले सुरक्षा प्राप्ति, तो दोस्तों ये किसका अधिकार है? तो ये अधिकार है दोस्तों संरक्षण का अधिकार। कौन सा अधिकार है? ये संरक्षण का अधिकार है। आगे देखिए इसमें भोजन, आवास व वस्त्र पाने का अधिकार, ये दोस्तों क्या है? तो ये जीवन जीने का अधिकार है, यानी कि जीने का अधिकार है। ये शिक्षा पाने का अधिकार है, ये विकास का अधिकार है। तो इस प्रश्न वित्तीय संस्थान जो मौद्रिक व बैंकिंग क्षेत्र को नियंत्रित करने किसी भी देश का वह शीर्ष के लिए अधिकृत होता है। वित्तीय संस्थान जो मौद्रिक व बैंकिंग क्षेत्र को नियंत्रित करने किसी भी देश का वह शीर्ष के लिए अधिकृत होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केंद्रीय बैंक। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए एक अनुबंध जो किसी व्यक्ति या उसके नामांकित व्यक्ति को किसी भी घटना के घटित होने पर सहमत राशि का भुगतान करने का वचन देता है, तकनीकी रूप से जाना जाता है। तकनीकी रूप से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है दोस्तों जीवन बीमा। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यह आपको इसमें याद रखना है। जीवन बीमा क्या है? तो दोस्तों जीवन बीमा एक लिखित करार है जो व्यक्ति एवं बीमा प्रदाता के बीच में किया जाता है। ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। यानी कि बीमाधारी की मृत्यु या कोई दुर्घटना होने पर उसे दोस्तों कोई राशि देने का वादा करता है ये। ठीक है, तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अपन टोटल 150 प्रश्न है वो यहाँ पर करेंगे, इसलिए आपको टेस्ट है वो पूरा देना है, ठीक है। देखिए कितने दिवस में उपभोक्ता निर्णय के विरुद्ध अपील कर सकता है? कितने दिवस में उपभोक्ता निर्णय के विरुद्ध अपील कर सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 30 दिन में। एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विदेशी विनिमय बैंक का प्रमुख कार्य है। विदेशी विनिमय बैंक का प्रमुख कार्य कौन सा है? तो दोस्तों प्रमुख कार्य है जमाएं स्वीकार करना, ऋण देना, मुद्रा का विनिमय करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तथा विदेशी व्यापार के लिए वित्त की व्यवस्था करने वाली संस्थाओं को विदेशी बैंक कहा जाता है। वर्तमान समय में ये बैंक है वो वाणिज्यिक बैंकों के समान ही कार्य करते हैं। तो अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 101 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान में एक ग्राम सभा बनती है। राजस्थान में एक ग्राम सभा बनती है। तो दोस्तों देखिए ग्राम सभा बनती है तो दोस्तों पंचायत सर्किल में आने वाले गांव-गांवों के पंजीकृत मतदाताओं से, पंचायत सर्किल में आने वाले गांव-गांवों के पंजीकृत मतदाता से दोस्तों ये बनती है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये आपको इसमें याद रखना है, बहुत ही शानदार लेवल का ये प्रश्न था। आगे देखिए इसमें भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए? तो दोस्तों कब किए गए मौलिक कर्तव्य? तो आपने नाम तो सुना ही होगा बयालीसवें संविधान संशोधन का, और उसी संशोधन के माध्यम से दोस्तों सरदार स्वर्ण सिंह की सिफारिश, सरदार स्वर्ण सिंह एक समिति थी, उस समिति उस समिति की सिफारिश के आधार पर दोस्तों ये मूल कर्तव्य है ये शामिल किए गए थे। अनुच्छेद इक्यावन के में ये वर्णित है, ठीक है। जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 103 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए भारत में संसदीय ढांचे में दो अस्थायी सदनों के नाम बताइए। भारत में संसदीय ढांचे में दो अस्थायी सदनों के नाम बताइए। तो दोस्तों कौन कौन से हैं वो? तो वो है लोकसभा और विधानसभा। लोकसभा और विधानसभा, चार नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अपना इसमें 104 नंबर का प्रश्न है, माउंट आबू की तलहटी में कौन सी सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं?
आबू रोड से करीबन सात आठ किलोमीटर दूर एक गांव आता है चंद्रावती, ठीक है, और वहीं है दोस्तों ये सभ्यता। कौन सी सभ्यता? चंद्रावती। आज भी वहाँ पर खुदाई हो रही है और वहाँ पर जो सामान वगैरह मिल रहा है पुराने ज़माने का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, चंद्रावती। आगे देखिए, शुद्धि आंदोलन का संबंध निम्न में से किससे है? शुद्धि आंदोलन का जो संबंध है वो निम्न में से किससे है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों दयानंद सरस्वती, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, सांगपो किस नदी को कहा जाता है? अब ये सांगपो है, इसको अगर अपन पूरा बोले तो यार लंग सांगपो है, ये यार लंग सांगपो है ये। और ये दोस्तों तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट से ये दोस्तों चेमा चेमायुंगडुंग की पहाड़ी से ये नदी निकलती है, जिसको चाइना के अंदर सांगपो के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों वो नदी है कौन सी, जिसको भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, निम्न में से वह मृदा जिसमें मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है। निम्न में से वह मृदा जिसमें मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर होता जा रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तीन नंबर सॉरी एक सौ आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से उत्तराखंड में है, बिल्कुल सही है। काजीरंगा जो अभ्यारण्य है वो असम में है, बिल्कुल सही है। कान्हा नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश में है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए नंदन कानन पश्चिम बंगाल दे रखा है, जो कि साहब इसमें गलत दे रखा है। तो कहाँ पर है नंदन कानन नेशनल पार्क? तो दोस्तों ये असम राज्य में स्थित है। और जो सुंदरवन नेशनल पार्क है वो है पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो यहाँ पर नंदन कानन जो राष्ट्रीय पार्क है ये दोस्तों कहाँ पर है? असम में है। तो अपना राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट 109 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए संविधान की किस यानी कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है, बताइए। तो वो संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसको अपन बोलते हैं, अनुच्छेद 32 में ये वर्णित है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, आगे देखिए, राजस्थान में किस स्थान पर छावनी बोर्ड है? छावनी बोर्ड है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों ये देखिए राजस्थान में नसीराबाद अजमेर में एकमात्र छावनी बोर्ड की स्थापना की गई है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा नसीराबाद। 111 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? तो कौन सी आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? देखिए सुप्रीम कोर्ट के यहाँ पर न्यायाधीश की बात हो रही है, तो देखिए दोस्तों, देखिए अनुच्छेद दो सौ, सॉरी, अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो, अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो के अनुसार संविधान में जो अनुच्छेद है 124 दो के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की जो आयु है वो पैंसठ वर्ष निर्धारित की गई है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है चार नंबर का, तो ये निहित है राज्यपाल में, ठीक है। राज्य की पूछ रहा है तो अपने को राज्यपाल करना है, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें मौर्य काल में भूमिकर जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? मौर्य काल में भूमिकर जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? तो दोस्तों ये किया जाता था किसके द्वारा? तो ये दोस्तों देखिए मौर्य काल में सीता अध्यक्ष कृषि भूमि का अध्यक्ष होता था और वही है वो भूमि कर वसूलने का कार्य करता था, ठीक है। यहाँ पर अपने को सीता अध्यक्ष इसका राइट आंसर करना है, ठीक है। नेक्स्ट, इनमें से किस व्यवस्था को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है? बंदोबस्त व्यवस्था का नाम तो आपने सुना होगा और टोडरमल का भी नाम इससे जुड़ा हुआ है। दोस्तों अकबरकालीन भू राजस्व व्यवस्था की दहशाला पद्धति को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से जाना जाता था और इस प्रणाली के जो प्रणेता थे वो थे टोडरमल, इसलिए इसे टोडरमल बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है दहशाला, ठीक है। दहशाला के नाम से भी जान, जानते हैं, दहशाला पद्धति के नाम से इसको, ठीक है। तो इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए ऊपरी ब्रह्मपुत्र घाटी में पाए जाने वाला प्रमुख खनिज है। उत्तरी ब्रह्मपुत्र घाटी में पाए जाने वाला प्रमुख खनिज कौन सा है? तो वो है पेट्रोलियम। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 116 नंबर का प्रश्न, निम्न में से असत्य कथन को छांटना है। असत्य कथन कौन सा है वो अपने को बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर उत्पादन व रोजगार की दृष्टि से देश में सीमेंट उद्योग का दूसरा।
चार ईस्वी में चेन्नई तमिलनाडु में खोला गया था, बिल्कुल सही बात है साहब, खोला गया था, ठीक है, चेन्नई में खोला गया था, लेकिन दोस्तों ये असफल रहा था, ठीक है। आगे देखिए, 1914 में पहला भारतीय सीमेंट कारखाना पोरबंदर गुजरात में इंडियन सीमेंट कंपनी द्वारा स्थापित किया गया था, बिल्कुल सही है। इसमें तीनों कथन है वो सत्य कथन है, इसमें है कोई भी असत्य कथन है वो नहीं है, तो अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। आगे देखिए, इसमें 117 नंबर का प्रश्न है, अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी। अंग्रेजों द्वारा सॉरी अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन सा सही नहीं है, असहयोग आंदोलन की बात हो रही है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। असहयोग आंदोलन है ये कब प्रारंभ हुआ था? 1 अगस्त 1920 को ये प्रारंभ हुआ था, ठीक है। और 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा कांड के कारण महात्मा गांधी ने इसे 12 फरवरी 1922 को वापस ले लिया था, ठीक है। यह आपको इसमें याद रखना है। देखिए इस आंदोलन की अवधि है वो 1920 से 1922 तक थी, बिल्कुल सही है। एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति इसका लक्ष्य था, बिल्कुल सही बात है, ये भी इसका लक्ष्य था। इसमें बहिष्कार की योजना थी, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। पूर्णतः विदेशी सामान के बहिष्कार की योजना थी इसमें। और देखिए इसमें एम ए जिन्ना ने इसे आंदोलन यानी, यानी कि आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, सूफी मत के अनुसार खानकाहों से अभिप्राय है। सूफी मत के अनुसार खानकाहों से अभिप्राय है, तो खानकाहों से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों इससे अभिप्राय है कि वे स्थान जहां सूफी संत बैठकों का आयोजन करते हैं, वे स्थान जहां सूफी संत बैठकों का आयोजन करते हैं, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 120 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राजवंशों के मध्य चला? कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष किन तीन राज किन तीन राजवंशों के मध्य चला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार। पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के किस क्षेत्र में पिंडमाट मैदान स्थित है? राजस्थान के किस क्षेत्र में पिंडमांट मैदान स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है पूर्वी मैदानी प्रदेश में। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सामान्यतः राजस्थान को कितने जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है? तो कितने जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है? तो दोस्तों पांच जलवायु, राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को पांच भागों में विभाजित किया जाता है, ठीक है। और कौन-कौन से हैं नाम आपको बता देता हूं मैं। शुष्क जलवायु क्षेत्र, अर्धशुष्क जलवायु क्षेत्र, उप आर्द्र जलवायु क्षेत्र, आर्द्र जलवायु प्रदेश और अति आर्द्र जलवायु प्रदेश। ये पांच भागों में बांटा गया है राजस्थान की जलवायु को। नेक्स्ट है, राजस्थान में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है, तो ये कहाँ पर पाया जाता है? तो ये पाया जाता है दोस्तों जैसलमेर नागौर जिले में, ठीक है। जैसलमेर जिले के सोनू क्षेत्र। देखिए 124 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए 2001 से लेकर 2011 के दशक के दौरान राजस्थान का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है वो कौन सा है? तो वो है जयपुर है, जिसकी जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों छियासठ पॉइंट छब्बीस लाख। तो इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अपना इसमें 125 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? राजस्थान के लोक साहित्य में किस देवी देवता का गीत सबसे लंबा है? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है जीर्ण माता का। जीर्ण माता का मंदिर कहाँ पर है? रेवासा सीकर में है, आप सभी को पता है। आगे देखिए मित्रों इसमें 126 नंबर का प्रश्न है, प्रसिद्ध चित्रकृति ढोला मारू की शैली है। प्रसिद्ध चित्रकृति ढोला मारू की शैली है, तो वो कौन सी शैली है? तो वो है दोस्तों जोधपुर। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोधपुर, ठीक है। आगे देखिए इसमें उदयपुर, भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़ में अधिकांशतः बोली बोली जाती है, तो कौन सी बोली जाती है? तो दोस्तों मेवाड़ी बोली बोली जाती है। उदयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर में अधिकतर है वो मेवाड़ी बोली ही बोली जाती है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, वह नदी जिसका उद्गम मध्य प्रदेश से होता है तथा जो राजस्थान में बहने के पश्चात खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है, तो सीधा सा है माही नदी है, वो ऐसा करती है कि मध्य प्रदेश से तो उसका उद्गम होता है और राजस्थान में बहते हुए यूं का आकार बनाते हुए ये खंबात की खाड़ी में जाकर गिर जाती है। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें 29 नंबर प्रश्न है।
देखिए दोस्तों यहाँ पे आ, मेवाड़ आंदोलन माणिक्यलाल वर्मा बिल्कुल सही है, जयपुर आंदोलन हीरालाल शास्त्री बिल्कुल सही है, धौलपुर आंदोलन ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु बिल्कुल सही है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों मारवाड़ आंदोलन, अब यहाँ पे पंडित नैनूराम शर्मा दे रखा है जो कि दोस्तों बूंदी आंदोलन से संबंधित हैं, मारवाड़ प्रजामंडल से आंदोलन से संबंधित है दोस्तों। आ, इसमें जयनारायण व्यास का नाम आता है, ठीक है, और भी कई थे उनका भी नाम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर नैनूराम शर्मा है वो गलत दे रखा है, तो अपना ये हाड़ौती से संबंधित है, तो अपना इसमें चार नंबर का सॉरी दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें निम्न को सुमेलित कीजिए। अब अपने को बताना है कि दोस्तों कौन सा अभ्यारण्य है वो किससे संबंधित है। अच्छा प्रश्न आप इसको कह सकते हैं। देखिए रेत का जो तीतर है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है, ठीक है। रेत का तीतर के लिए दोस्तों गजनेर अभ्यारण्य है वो प्रसिद्ध है, ठीक है। और जरखों, जो जरख होते हैं ना, ठीक है, जरखों के लिए दोस्तों बंद बारेठा अभ्यारण्य है ये प्रसिद्ध है। और काले हिरणों के लिए दोस्तों ताल छापर अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। और सांपों के लिए शेरगढ़ अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है अपना इसमें एक तीन दो चार, यानी कि एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 131 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सामाजिक विज्ञान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो कौन सा कथन सही है, तो यहाँ पर डायरेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए सामाजिक विज्ञान एक विश्लेषणात्मक और सृजनात्मक मानस की नींव रखता है, तो इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 132 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए एक दशक में एक क्षेत्र विशेष में वर्षा में में से कौन से शिक्षण सामग्री उपयुक्त है, तो वो है दोस्तों अपना इसमें दंडारेख, दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सामाजिक विज्ञान में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण पद्धति सबसे अधिक प्रभावी है, तो कौन सा शिक्षण पद्धति है वो सबसे अधिक प्रभावी है जिसे शिक्षकों को इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, तो दोस्तों वो है अपना इसमें शिक्षार्थियों को आलोचनात्मक और विचारोत्तेजक गतिविधियों में शामिल करना, तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए समता के बारे में पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति कौन सी है, तो सर्वाधिक उपयुक्त पद्धति है वो कौन सी है, तो वो है गरीबी और पूंजीवादी, सॉरी गरीबी और पूंजीवाद के विचारों से संबंधित क्षेत्र कार्य देना। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 135 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन सा नियमों, विनियमों और मूल्यों के सामाजिक अधिगम को बढ़ावा देगा? निम्नलिखित में से कौन सा नियमों, विनियमों और मूल्यों के सामाजिक अधिगम को बढ़ावा देगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों समूह चर्चा। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, समूह चर्चा। आगे देखिए, सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करते समय जब एक शिक्षक व्यक्तिगत अनुभवों का प्रयोग करता है तो वह सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करते समय जब एक शिक्षक व्यक्तिगत अनुभवों का प्रयोग करता है तो वह तो वह उनकी स्थानीय वास्तविकता को वैश्विक संदर्भों के साथ जोड़ने की योग्यता को बढ़ावा देता है। तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें एक सौ सैंतीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित राजस्थानी बोलियों में से तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों वागड़ी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वागड़ी। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है मारवाड़। ठीक है, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राठौड़ राजवंश की कुलदेवी का नाम बताइए। तो दोस्तों वो कुलदेवी कौन सी है? तो वो कुलदेवी है नागणेची माता। नेक्स्ट है, रूपाजी व कृपाजी शहीदों का संबंध किस किसान आंदोलन से है? तो वो किसान आंदोलन कौन सा है? तो वो है दोस्तों बेंगू किसान आंदोलन। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राव मालदेव की छतरी निम्नलिखित में से किस, राव मालदेव की छतरी निम्नलिखित में से राजस्थान के किस शहर में स्थित है? राजस्थान के किस शहर में स्थित है? तो वो है जोधपुर में। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें वन फोर्टी टू नंबर का प्रश्न है, महारानी अमर कुंवरी बूंदी नरेश महाराव बुद्ध सिंह की पत्नी थी, वह किसकी बहन थी? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो दोस्तों ये बहन थी किसकी? तो ये सवाई जयसिंह की बहन थी ये। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें किसकी बहादुरी के कृत्य बिट्ठू मेहा के रावले में उल्लेखित है? बताइए, किसकी बहादुरी के कृत्य बिट्ठू मेहा के रावले में उल्लेखित है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों गोगा जी के। ठीक है, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चंपकली, इसमें सॉरी इसमें देखिए चंपकली, जो चंपकली नामक आभूषण स्त्रियों द्वारा शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? तो ये पहना जाता है दोस्तों गले में पहने जाने वाला ये आभूषण है चंपकली। आगे देखिए अपना इसमें।
लिखित में से असत्य को पहचानिए। तो दोस्तों अपने को बताना है कि कौन सी छतरी है वो कहाँ पर नहीं है, गलत अपने को इसमें बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मूसी महारानी की छतरी कहाँ पर है, अलवर में है, और गोपाल सिंह की छतरी है ये करौली में है। राम गोपाल पोदार की छतरी है वो रामगढ़ जैसलमेर में है, और यहाँ पे राम गोपाल पालीवाल की छतरी है वो कहाँ पर है, यहाँ पे बीकानेर है, वो गलत दे रखा है। तो आप सभी को पता है कि पालीवाल जो ब्राह्मण है जिन्होंने खड़ीनों का निर्माण करवाया था, ठीक है, तो आप अब खुद बता सकते हैं, ठीक है। चौथा नंबर का अपना है वो गलत दे रखा है, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, छात्र के अधिगम में अंतराल के का निदान निम्नलिखित के बाद करना उचित यानी कि करना चाहिए। दोबारा देखिए, छात्र के अधिगम में अंतराल का निदान निम्नलिखित के बाद करना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उचित उपचारात्मक उपाय। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 148 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए शिक्षकों को अपने छात्रों की त्रुटियों का अध्ययन करना चाहिए, वे प्राय संकेत करती है, वे प्राय संकेत करती है। तो दोस्तों आवश्यकता उपचारात्मक रणनीतियों की ओर, तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है, क्योंकि शिक्षण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है क्योंकि क्योंकि बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीकों की से सीख सकते हैं। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 150 नंबर का प्रश्न है, सहयोगी अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए शिक्षक को, सहयोगी अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए शिक्षक को दोस्तों सामूहिक राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये जो मैंने आपको 60 प्रश्न करवाए हैं, ये तो सामाजिक विज्ञान के जो प्रश्न हैं वो हो गए हैं। अब जो मैं आपको प्रश्न करवाने जा रहा हूँ ये दोस्तों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित ये प्रश्न है और आपको टेस्ट देना है। 30 में से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रोजाना एक मॉडल पेपर का टेस्ट है वो आपको अवश्य देना है, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको वहाँ पर रीट से संबंधित, एसएसटी से संबंधित आपको काफ़ी सारे फोल्डर मिल जाएंगे, तो आप वहाँ जाके सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। देखिए दोस्तों, यद्यपि दो व्यक्ति समान नहीं होते हैं किंतु सभी सामान्य बालकों में विकास का क्रम समान होता है, यह परिभाषा किसने दी है? तो दोस्तों यह परिभाषा दी है किसने? तो ये गेस गेसेल ने दी है। ये परिभाषा किसने दी है? गेसेल ने, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है, गेसेल ने यह परिभाषा दी है। आगे देखिए, किशोरावस्था में बच्चे किस प्रकार की समस्या का सामना करते हैं? तो दोस्तों किशोरावस्था वह समय है जिसमें विचारशील व्यक्ति बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर संक्रमण करता है। इस अवस्था में बालक मानसिक एवं शारीरिक परिवर्तन में समायोजन करने में कठिनाई महसूस करता है, इसलिए इसे बहुत नाजुक समय कहा गया है। तो दोस्तों वो है शारीरिक शारीरिक एवं मानसिक परिवर्तन से समायोजन करना। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से अनुदेशन के निर्मितवाद उपागम का तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से अनुदेशन के निर्मितवाद उपागम का तत्व नहीं है? तो अपना जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, इस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। इस अवस्था में बालकों की बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है उत्तर बाल्यकाल। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पाँच नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु है। मूल्यांकन प्रक्रिया के तीन महत्वपूर्ण बिंदु है, तो वो कौन से हैं? तो वो है उद्देश्य, अधिगम, अनुभव एवं मूल्यांकन के उपकरण है। तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अभिप्रेरणा वर्णित होती है। अभिप्रेरणा वर्णित होती है तो दोस्तों किसमें वर्णित होती है ये? तो ये वर्णित होती है दोस्तों ज्ञानात्मक जागृति द्वारा और भावात्मक जागृति द्वारा। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा? तो वो है तीन नंबर का ऑप्शन, एक और दो दोनों इसमें सही है। आगे देखिए, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। तो शैशवावस्था की विशेषता है वो कौन सी नहीं है? देखिए, जन्म से पाँच वर्ष तक के आयु काल को शैशवावस्था काल कहा जाता है। इस अवस्था के प्रथम तीन वर्षों में शिशु का शारीरिक विकास है वो तीव्र गति से होता है। नैतिकता का विकास बाल्यावस्था में काल में दिखाई देता है। तो अपना इसमें देखिए कौन सी विशेषता नहीं है, तो यहाँ पे आपको दिख गया होगा नैतिकता का होना, ये दोस्तों बाल्यावस्था काल में, बाल्यावस्था काल की ये विशेषता है। बाकी और तीनों के तीनों है वो शिष्यावस्था काल की विशेषता है, ठीक है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से तात्पर्य है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से तात्पर्य है, तो वो क्या तात्पर्य है? सीखने की प्रक्रिया के दौरान शैक्षिक एवं शैक्षिक क्षेत्रों को नियमित रूप से आंकलित करना, यह है दोस्तों सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से तात्पर्य।
अधिगम असक्षम, सॉरी नहीं, इसमें दोबारा देखिए इस प्रश्न को, यदि आपकी कक्षा में कोई बच्चा अधिगम असम हो तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों बताइए, तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों शिक्षक को उसकी असमता को जानकर उसकी शिक्षा व्यवस्था उस अनुरूप करना ज़्यादा बेहतर होगा। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है उसकी असमता किस प्रकार की है यह जानकर उसको सिखाने का प्रयास करेंगे। तो दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न है, प्रजातिगत व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्न में से क्या मददगार साबित नहीं हो, होता है? प्रजातिगत व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्नलिखित में से क्या मददगार साबित नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बुद्धि। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बुद्धि। आगे देखिए, आईसीटी को परिभाषित किया गया है, आईसीटी को परिभाषित किया गया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विभिन्न तकनीकी उपकरण तथा संसाधन के रूप में जिससे सूचनाओं का संप्रेषण, सर्जन, प्रसार, संग्रहण तथा प्रबंधन किया जा सके। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से वह गुण जो सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है, निम्न में से वह गुण जो सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है तो वह गुण कौन सा है? तो देखिए, सृजनात्मकता मुख्यतः नवीन रचना या उत्पादन में होती है, इसमें मौलिकता, उपयोगिता और प्रवाह का गुण है वो पाया जाता है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए मौलिकता, प्रवाह और उपयोगिता का गुण पाया जाता है, लेकिन मितव्ययिता का इसमें गुण नहीं पाया जाता। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा केटेल। आगे देखिए, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों परिपक्वता एवं आयु, परिपक्वता एवं आयु। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पंद्रह नंबर का प्रश्न है, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है पर यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता, इसे कहते हैं। दोबारा देखिए, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है पर यह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं करता है, इसे कहते हैं। तो इसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसे शून्य परीक्षण अंतरण कहते हैं। तो इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा कारक स्मृति से संबंधित नहीं है? निम्न में से कौन सा कारक स्मृति से संबंधित नहीं है? तो वो है दोस्तों अनुभूति। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अनुभूति। सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए योगात्मक मूल्यांकन का उद्देश्य है, योगात्मक मूल्यांकन का उद्देश्य है तो वो क्या है? तो दोस्तों समय विशेष एवं विभिन्न कार्यों पर एक विद्यार्थी ने कितना अच्छा निष्पादित किया है उसका पता लगाना, तो अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अठारह नंबर का प्रश्न है, अभिवृत्ति संप्रत्यय है, तो क्या है अभिवृत्ति संप्रत्यय? दोस्तों अभिवृत्ति किसी व्यक्ति, वस्तु या घटना के प्रति एक खास ढंग से अनुक्रिया करने की एक मानसिक तत्परता है, जिसमें संज्ञानपरक, क्रियापरक और संवेगात्मक संप्रत्यय पाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर का ऑप्शन, इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये सभी। आगे देखिए, सकारात्मक दंड का एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? तो कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? तो वो है अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालय वातावरण। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, व्यक्तित्व के विशेषक सिद्धांत के प्रबल समर्थक कौन है? व्यक्तित्व के विशेषक सिद्धांत के प्रबल समर्थक कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आलपोर्ट। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आलपोर्ट। आगे देखिए, गार्डनर ने सात अभियोग्यताओं का अधिमान निर्धारित किया, इनमें से कौन सा नहीं है? गार्डनर ने सात अभियोग्यताओं का अधिमान निर्धारित किया, इनमें से कौन सा नहीं है? तो बताइए कौन सा नहीं है? तो वो है भावनात्मक अभियोग्यता। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का क्षेत्र नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का क्षेत्र है वो नहीं है? तो देखिए दोस्तों, इसमें संज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक ये तीनों अधिगम के क्षेत्र हैं, लेकिन आध्यात्मिक है ये अधिगम का क्षेत्र नहीं है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, समस्यात्मक बालकों की शिक्षा के समय निम्न बातें ध्यान में रखनी चाहिए। तो दोस्तों कौन सी बातें ध्यान में रखनी चाहिए? तो दोस्तों बालकों को मनोरंजन के उचित अवसर दिए जाएं, शिक्षकों का मधुर व सहयोगात्मक व्यवहार, अच्छे कार्यों के लिए प्रोत्साहन व पुरस्कार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, थॉर्नडाइक ने कल्पना एवं चिंतन के आधार पर व्यक्तित्व को बताया है। तो दोस्तों व्यक्तित्व को बताया है तो क्या बताया है? तो दोस्तों सूक्ष्म विचारक, प्रत्यक्ष विचारक, स्थूल विचारक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। आगे देखिए, रोशी शाही धब्बा परीक्षण का प्रयोग किया गया, तो दोस्तों किस पर किया दोस्तों अपने को पुस्तकीय ज्ञान के प्रति व्यवस्थित करने की योग्यता कौन सी बुद्धि कहलाती है? तो कौन सी बुद्धि कहलाती है? तो दोस्तों अमूर्त बुद्धि कहलाती है। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निदानात्मक परीक्षण का गुण नहीं है, निदानात्मक परीक्षण का गुण नहीं है, तो वो है दोस्तों इसमें छात्र उद्देश्यहीन हो जाते हैं, इसमें छात्र है वो उद्देश्यहीन हो जाते हैं, तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अधिगम के स्थानांतरण का अर्थ है, अधिगम के स्थानांतरण का अर्थ क्या है? तो दोस्तों किसी सीखी हुई बात के माध्यम से दूसरी बात को सीखना, तो अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, व्यक्तिगत भिन्नता का प्रमुख आधार है, तो वो प्रमुख आधार क्या है? तो वो है दोस्तों अधिगम, रुचि, लिंग भेद, तीनों है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये तीस प्रश्न अपन ने बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित है वो कंप्लीट पढ़ लिए हैं। अब अपन जो तीस प्रश्न पढ़ने वाले हैं वो दोस्तों आ, हिंदी से संबंधित होंगे, ठीक है। तो फटाफट अपन हिंदी के प्रश्न भी कर लेते हैं। देखिए दोस्तों इकतीस नंबर का प्रश्न है, वाणी का पर्यायवाची है, तो वाणी का पर्यायवाची कौन सा है? तो वो है गिरा, ठीक है, ये वाणी का पर्यायवाची है। और उद्घाटित में उपसर्ग है, तो इसमें कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें उद उपसर्ग है। आगे देखिए, उदात्त का विलोम होगा, तो दोस्तों उदात्त का विलोम क्या है? तो वो है अनुदात, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संचालित शब्द को संधि है, यानी कि संचालित शब्द में संधि है, तो कौन सी संधि है? तो इसमें संधि हो जाएगी दोस्तों व्यंजन संधि, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कलम के सिपाही किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये प्रयुक्त हुआ है दोस्तों किसके लिए? तो प्रेमचंद के लिए। तो इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल है। छत्तीस से चालीस क्वेश्चन तक आप ऑटोमेटिक है वो कार्य ये प्रश्न है वो सही कर देंगे। यहाँ पर देखिए, आश्चर्यचकित रह गए से क्या तात्पर्य है? तो इससे तात्पर्य है दोस्तों अचंभे में पड़ जाना। आगे देखिए, गांधी जी ने अहिंसात्मक अहिंसात्मक आंदोलन क्यों चलाया था? क्यों चलाया था? क्योंकि वे देश को आज़ाद कराने चाह आज़ाद कराना चाहते थे। दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अपना सा मुँह लेकर रह गए का अर्थ है, तो इसका अर्थ हो जाएगा दोस्तों शर्मिंदा हो गए। नेक्स्ट, कवि का लिंग परिवर्तन होगा, तो दोस्तों कवि का लिंग परिवर्तन होगा कवित्री, ठीक है, यानी कि कवि का स्त्रीलिंग कवित्री होगा। आगे देखिए, भारत में वचन होगा, तो दोस्तों भारत में कौन सा वचन है? तो दोस्तों नित्य एक वचन है। नेक्स्ट, किसान दिन रात परिश्रम करते हैं, इस वाक्य में उद्देश्य पद है, तो इसमें उद्देश्य पद कौन सा है? तो इसमें दोस्तों किसान है वो उद्देश्य पद है। आगे देखिए, राजस्थानी बोलचाल में प्रचलित नीरों का हिंदी समानार्थक है? तो नीरो का हिंदी समानार्थक हो जाएगा दोस्तों वो है नीरो किसको बोलते हैं? पशुओं का चारा को बोलते हैं। आगे देखिए, पदक्रम की दृष्टि से सही वाक्य कौन सा है? तो सही वाक्य है दोस्तों पिता ने पुत्र को पर्याप्त धन दिया। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बादल खूब गरजते हैं परंतु वर्षा नहीं हुई, उपयुक्त वाक्य रचना के आधार पर किस प्रकार का वाक्य है? तो दोस्तों ये किस प्रकार का है? तो ये संयुक्त वाक्य है। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, साधारण वाक्य में होता है, तो दोस्तों साधारण वाक्य में क्या होता है? तो दोस्तों एक उद्देश्य और एक विधेय होता है। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, परोपकार का अर्थ समझाने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाएगा? तो दोस्तों विधि क्या होगी वो, वो है संधि विच्छेद करके दोस्तों परोपकार का अर्थ है वो समझाया जा सकता है। तो अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, जो आपको ये चिन्ह चिन्ह दिखाई दे रहा है, विराम चिन्ह का नाम क्या है? तो इस चिन्ह का नाम क्या है? तो इस चिन्ह का नाम सहगामी क्रिया का उदाहरण है, तो वो उदाहरण है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों काव्य पाठ है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, श्रवण कौशल विकास के अंतर्गत किन शक्तियों का विकास आवश्यक है? तो कौन सी शक्तियों का विकास आवश्यक है? तो वो है दोस्तों अंतर्बोध शक्ति, धारण शक्ति, बोधन शक्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। आगे देखिए, पचास नंबर का प्रश्न, बच्चों के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री क्यों विकसित की जाती है? बच्चों के लिए अतिरिक्त पठन सामग्री क्यों विकसित की जाती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ज्ञान भाषा ज्ञान बढ़ाने और सामान्य ज्ञान में रुचि जागृत करने के लिए। तो अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का एक मुख्य उद्देश्य है, एक मुख्य उद्देश्य है तो वह है भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की को पहचानना। भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बावन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? भाषा शिक्षण की किस विधि में मातृभाषा के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें भाषा प्रयोग के अधिक अवसर प्रदान करना। तो इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हिंदी भाषा के शिक्षक के रूप में आपके लिए सबसे कम महत्वपूर्ण है, तो सबसे कम महत्वपूर्ण है तो वो है संवैधानिक मूल्यों की जानकारी। तो चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, साहित्य की किस विधा के शिक्षण में सस्वर पठन सर्वाधिक अपेक्षित है? साहित्य की किस विधा के शिक्षण में सस्वर पठन सर्वाधिक अपेक्षित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है एकांकी। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा में अभिव्यक्ति परखने के लिए पढ़ना, ये मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कीजिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है।
ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें भाषा अर्जन में बच्चे भाषा को, भाषा अर्जन में बच्चे भाषा को, बच्चे भाषा को सहज और स्वाभाविक रूप से सीखते हैं। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बच्चों को विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग सिखाना। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, हिंदी भाषा की बारीकी को सही रूप से समझने की क्षमता का विकास करने के लिए आप क्या करेंगे? तो क्या करेंगे? तो दोस्तों वो है हिंदी भाषा के विभिन्न प्रयोगों से युक्त सामग्री उपलब्ध कराना। तो इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 59 नंबर प्रश्न है, सातवीं कक्षा में पढ़ने वाली रूबी कक्षा में सबसे पहले अपना कार्य समाप्त कर लेती है। हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों रूबी को उसकी पसंद का कार्य करने के लिए कहेंगे। तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सिखाने को प्रभावित करता है। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने, सॉरी सिखाने नहीं, भाषा सीखने को प्रभावित करता है। तो ये करता है दोस्तों शिक्षक का भाषा शिक्षण संबंधी रवैया। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब अपन जो भाषा सेकंड ले रहे हैं संस्कृत, ठीक है, गद्यांश को पढ़ के उत्तर देना था तो अपन डायरेक्ट चल रहे हैं दोस्तों, ठीक है। इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए मुझे संस्कृत है वो कम आती है तो आपको स्क्रीन के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। देखिए इसमें तदन्यत्रापि इति शब्द है कै संधि उदाहरणमस्ति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दीर्घ संधि। आगे देखिए इसमें पांडवः इति शब्दे कै समास अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है तत्पुरुष समास। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें देखिए सु, इसमें देखिए सुगुम्थी, सॉरी इसमें देखिए सुगुम्फित इति शब्दे उपसर्ग वर्तते, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सु, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए कुत्राप्यंत्रत इति शब्दस्य संधि विच्छेद कुरु, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है कुत्र प्लस अपि प्लस अन्यत्र है, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए छंदो भी है इति शब्दे का विभक्ति वचनम च वर्तते, राइट आंसर हो जाएगा वो है तृतीया विभक्ति बहुवचनम। आगे देखिए इसमें यथावत वस्तु वर्णनम कस्य अलंकारस्य लक्षणमस्ति? राइट आंसर हो जाएगा वो है ब्राह्मीमान। आगे देखिए काव्य अलंकार से रचनाकारम अस्ति, रचनाकार है अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है भरत। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें निम्नलिखित कस्मिन वाक्य अवयव शब्दस्य प्रयोगम नास्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों राम श्यामो गृहम गच्छत है, चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए येन अंगेन विकृतेन अंगिन विकार लक्ष्यते ततः है विभक्ति स्यात्, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, उपयुक्त विकल्प कौन सा आएगा इसमें? तो इसमें आएगा दोस्तों तृतीया विभक्ति। नेक्स्ट आगे देखिए बालिका है सैत, दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए एक और रस करुण एवं इति सुक्तिया रचनाकार अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें भवभूति। नेक्स्ट आगे देखिए ज्ञान के बिना सब सुना है इति हिंदी वाक्य से संस्कृत संस्कृत अनुवाद भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है ज्ञान बिना सर्व शून्यमस्ति, दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए कंठ है इति उच्चारण स्थानम अस्ति, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों क वर्ग से। आगे देखिए अभी तो विद्यालयम, इसमें देखिए क्रीडांगने स्तः इति वाक्य उचित विशेषणम चित्वा वाक्य पूर्यत, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है द्वो। आगे देखिए तत्शब्द से नपुंसक लिंगे प्रथमा बहुवचने रूपम भवति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है तानी, तो इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सह धातु लट लकार से प्रथम पुरुष से रूपम अस्ति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सहते सहते सहनते, ठीक है। आगे देखिए उद्दंडा छात्राः गुरुजना क्रुध्यन्ति इति वाक्य रेखांकित पदेश स्थाने शुद्ध शब्दम लिखत, राइट आंसर हो जाएगा वो है गुरुजनेभ्यः। आगे देखिए द्विगु समास से उदाहरणम अस्ति, तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा वो है दस पात्रम। आगे देखिए अत्र अध्ययनाय महती सामग्री वर्तते अस्मिन् वाक्ये सामग्री शब्द है अस्ति, राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों नपुंसकलिंग है, ठीक है। अब देखिए पद्यांश को पढ़कर अपने को उत्तर देना है, अपन डायरेक्ट है, चलो आप पद्यांश पढ़ते रहना, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे उत्तर बता रहा हूँ। देखिए उपयुक्त पद्यांश से क्या छंद अस्ति, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों अपना इसमें वसंत।
धातु प्रत्यय च अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों मृ प्लस अनियर, तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए नितिनी पुनः इति शब्दे समासः अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय तत्पुरुषः। आगे देखिए अघेव इति शब्दे कै संधि अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है वृद्धि संधि। ठीक है, जहां पर भी आपको दो मात्रा दिख जाए वहां पर वृद्धि संधि करना है। तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए यथेष्टम इति शब्दे, सॉरी इसमें देखिए यथेष्टम इति पदे समास अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है कर्मधेय। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें आ, तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। क्या सही है? नहीं, इसमें हो जाएगा दोस्तों अवयवी भाव समास हो जाएगा। ठीक है, कर्मधारय नहीं होगा, अवयवी भाव समास हो जाएगा इसमें। आगे देखिए इसमें उपयुक्त पद्यांश का अलंकार अस्ति। राइट आंसर हो जाएगा वो है उदात। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये चार प्रश्न है वो आप खुद पढ़ लेना। और ये मैंने आज आपको जो मॉडल पेपर करवाया है बहुत ही शानदार लेवल का ये मॉडल पेपर है। ठीक है, रीट भर्ती परीक्षा के लिए लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन के लिए ये मॉडल पेपर था। 11 जनवरी 2021 को जो पाठ्यक्रम जारी किया गया था उस पाठ्यक्रम के अनुसार ये मॉडल पेपर तैयार किया गया था। बहुत ही शानदार है। रोजाना आपको एक मॉडल पेपर का टेस्ट देना है और अगर आपने पिछले कई मॉडल पेपरों का टेस्ट नहीं दिया है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा REET SST model paper के नाम से। तो एक बार आप प्ले लिस्ट जरूर चेक कीजिएगा। ठीक है, आपको वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेगी। और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।